Hey guys, welcome back, this is Abhilash और आज मैं रिव्यू करने वाला हूं The Glory Season 2 का, जो कि है एक k drama और ये शो मिलेगा आपको Netflix पर।
나처럼 뜨거웠기를, 쓰리고 아팠기를.
वैसे इस शो के सीजन वन का भी मैंने रिव्यू किया था, बट वो फाइल अपलोड करने से पहले ही करप्ट हो गई, तो खैर, तो ये वीडियो भी मैंने टाइमलाइंस में डिवाइड किया है, तो आपको जो भी सेक्शन देखना हो इस रिव्यू का just click and watch it. Video पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब। तो चलो शुरू करते हैं। तो इस शो का जॉनरा है रिवेंज Thriller और दोनों सीजन मिला के टोटल बनते हैं 16 एपिसोड्स, जो कि है 50 मिनट्स ईच। और इस शो में आपको मिलेगा थोड़ा बहुत एडल्ट कंटेंट, और अगर आप इसे इंग्लिश में देख रहे हो तो ठीक है, अगर हिंदी में देखते हो तो आपको मिलेंगी बहुत सारी गालियां। तो अब आप जानते हैं कि इस शो को किसके साथ देखना और किसके साथ नहीं देखना है। और इसके साथ साथ कास्ट में आपको देखने को मिलेगी ये वाली एक्ट्रेस जो कि है मेन प्रोटैगनिस्ट, ये है इस शो का हीरो, ये है मेन विलन, ये है साइड विलन, ये भी साइड विलन और ये भी साइड विलन और ये भी साइड विलन। तो गाइज मेरे से नाम वाम के बारे में बिल्कुल मत पूछना, मुझे नहीं याद होते इन लोगों के नाम, और इनके नाम मैं पढ़कर भी नहीं बोल सकता, और पढ़कर बोलने में ना वो मुझे अंदर से अच्छी वाली फीलिंग भी नहीं आती, तो जो है वो यही है। तो अब चलते हैं आगे। तो ये जो है ये है डायरेक्टर और ये जो है इन्होंने दिया है म्यूजिक।
이 복수가 끝나면 문동은 씨는 행복해집니까?
तो अब चुपचाप स्टोरी पर चलो। तो सीजन वन में दिखाया गया है कि जितने भी विलन लोग होते हैं ये मिलकर अपनी जो हीरोइन है इसको बुली करते हैं, और नॉर्मल वाला बुली नहीं, एक्सट्रीम वाला बुली, जैसे हाथ जला देना, कभी उसे इतना मारना इतना मारना कि वो मरने जैसी हो जाए, और भी बहुत कुछ। तो अब जो अपने हीरोइन है वो ठान लेती है कि भैया अब इन सबसे तो बदला लेना है, तो वो खूब पढ़ती लिखती है, अच्छी जॉब ले लेती है, और अब जब उसके पास बहुत सारा बढ़िया पैसा होता है तो अब वो बदला लेने के लिए वापस आती है। और इस पूरी चीज में इसको हेल्प करता है इसका बॉयफ्रेंड, ये बंदा। और सीजन टू में यही स्टोरी जो है वो कंटिन्यूएशन में चलती है। तो क्या हमारी हीरोइन बदला ले पाती है या नहीं, ये देखने के लिए आपको ये शो देखना पड़ेगा। तो मैंने इस रिव्यू को डिवाइड किया है इन पांच सेक्शंस में: acting, story, background music, cinematography और कैरेक्टर डेवलपमेंट.
기어이 여는구나. 상자를.
So point number one, acting. भाई साहब टॉप क्लास परफॉर्मेंस की एक्टिंग देखने को मिलेगी आपको यहाँ पर सभी लोगों की। और जो हीरोइन है उसकी तो कुछ ज्यादा ही खतरनाक एक्टिंग है। और विलेंस की एक्टिंग कुछ ऐसी है कि आपको अंदर से फील होगा कि अगर मैं इसको कहीं रास्ते पर चलते हुए देख लूं तो मैं खुद इसको पेल दूं। और इन सब लोगों से सबसे ज्यादा भारी एक्टिंग जो है वो है इस हीरो की। भाई इतना क्यूट कोई कैसे हो सकता है, मतलब सख्त से सख्त लौंडा जो है अगर वो भी इसकी एक्टिंग को देख ले तो वो यही बोलेगा ओ।
और इसी सेम बंदे की एक और मैंने सीरीज देखी थी, उसका नाम था स्वीट होम, और उस शो में अपना हीरो जो है वो एंटी हीरो था, और उस शो में उसकी एक्टिंग देख के तो भाई आपका दिमाग ही घूम जाएगा। तो ओवरऑल गाइज यहाँ पर सबकी एक्टिंग लाजवाब है और बेहतरीन है, और आप इस सेक्शन में चाहकर भी कोई नुक्स नहीं निकाल सकते। So acting 1 out of 1।
네 인생은 이미 태어날 때부터 지옥이었잖아.
입을 찢어버려야 하나.
So point number 2, story. तो गाइज ये स्टोरी जो है वो एक्चुअली एक स्लो बर्न है, बट ओवरऑल इसकी पेसिंग ठीक ठाक है, और हर एपिसोड को इन्होंने ऐसे मौके पे खत्म किया है जहां पर आपसे रहा नहीं जाएगा नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए। और स्टोरी में आपको बहुत सारे लूप होल्स मिलते रहेंगे और एंड तक जाते जाते उन सारे लूप होल्स को बंद भी कर दिए गए हैं, और स्टोरी में आप कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लिटरली कुछ भी नहीं। तो इसका मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। मुझे पूरे सीजन 1 और 2 में लगता रहा कि ये वाला जो पर्टिकुलर आदमी का मर्डर है वो अपनी हीरोइन ने किया है, बट एंड तक जाते जाते जब मुझे सच्चाई का पता लगा तो मेरा तो दिमाग फट गया मतलब। और हर एपिसोड में अगर एक सस्पेंस से पर्दा उठाया गया है तो उसी एपिसोड में वापस एक सस्पेंस को और लेकर आया गया है, और आपको पूरे एपिसोड में यही लगता रहेगा कि भाई अब ये किसने कर दिया यार। Now that's what I call a perfect perfect engaging story. So story 1 out of 1.
나 알잖아. 걔들 다 살인자인 거. 나만 죄가 없어. 나만.
Point number 3, background music. तो गाइज आपको इस शो में ना एक ब्लेंड जैसा कुछ देखने को मिलेगा जो कि है प्रोड्यूस्ड म्यूजिक का और इंग्लिश गानों का। तो अब इसमें जो प्रोड्यूस्ड म्यूजिक है वो है एवरेज, बिल्कुल वैसा ही जैसा कि एक Thriller शो में होना चाहिए, बट जो इसमें इंग्लिश सॉन्ग्स हैं उनका सिलेक्शन और उनके एग्जैक्ट शुरू होने का जो परफेक्ट टाइमिंग है वो जबरदस्त। तो गाइज मैंने आपको कहा था ना कि आप रह नहीं पाओगे और आप नेक्स्ट एपिसोड के लिए भागोगे, तो उसका एक सबसे बड़ा रीजन ये इंग्लिश सॉन्ग्स भी हैं। बट ओवरऑल देखा जाए तो मुझे प्रोड्यूस्ड म्यूजिक जो है उसको मार्क्स देने हैं तो वो तो एवरेज ही है, तो 0.5 out of 1।
도망이 아니라 희망이야.
Point number 4, cinematography. So guys the camera work is nice and decent. मुझे एक चीज इसमें बहुत अच्छी लगी है कि इसमें जो फ्लैशबैक के सीन्स है उनको बहुत ज्यादा डार्क थीम में कन्वर्ट किया है, और जो प्रेजेंट वाले हैं उसमें आपको कोई एक्स्ट्रा कलर ग्रेडियंट या कोई ज्यादा ऐसे नेचुरल इफेक्ट्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे, जो कि बहुत लाइवली फील करवाएगा आपको। और इसके अलावा मुझे लग नहीं रहा था कि कुछ खास एफर्ट्स डाले गए, बट जितनी जरूरत थी उतना शूट करके छोड़ दिया है। So overall cinematography 0.5 out of 1।
내가 널 죽여버리든 삶아버리든 내가 니를 상대할 고데기를 다시 찾을 거니까.
So now the last point, character development. तो गाइज इस शो में अपनी हीरोइन से ज़्यादा जो मेन प्रोटैगनिस्ट है उससे कहीं ज़्यादा अच्छा कैरेक्टर डेवलपमेंट अपने हीरो और सारे के सारे विलन्स का हुआ है। हीरोइन इस पूरे शो में इज लाइक कि बदला लेना है बदला लेना है, दैट्स इट। बट हीरो पहले एपिसोड में is like a cutie pie और एंड तक जाते जाते वो पक्के विलन वाली फीलिंग देगा आपको। और पहले एपिसोड में विलन्स आर लाइक कि यार ये बहुत खराब है, और एंड में जाते जाते विलन्स को दिखाया गया है शैतान और हैवान, और आपके मन में फीलिंग आएगी कि यार कहीं ये अगर मुझे सच में मिल जाएगा ना तो पहले इसका खून मैं करने वाला हूं। तो overall character development 1 out of 1।
तो गाइज मेरा टोटल स्कोर बनता है फोर आउट ऑफ फाइव। तो गाइज इस शो को आप अभी अपनी लिस्ट में ऐड कर लो और देखना शुरू करो, एंड I guarantee you कि एक बार आप ये देखोगे और एंड तक पहुंचोगे मुझे दुआएं दोगे। और अगर आप लोगों ने ये शो ऑलरेडी देख लिया है तो मुझे Comments Section में लिखकर ज़रूर बताना कि आपको एंड में ये कैसा लगा है। रिव्यू पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। तो ये रिव्यू मैं यहीं ख़त्म करता हूँ, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.